दोस्तों, आपने लस्सी बहुत बार पी होगी, लेकिन मैं गारंटी से बोल सकती हूँ, अभी आपने इस तरीके से लस्सी को बना करके नहीं पिया होगा। एक बार मेरे तरीके से बना करके आप ट्राई ज़रूर करिएगा, पीजिएगा, और आप देखना आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट पसंद आएगा। आपके घर में सभी लोग रोज लस्सी आपसे बनवाएँगे। तो लस्सी बनाने के लिए हमें क्या करना है, लेना है एक बर्फ़ का बड़ा टुकड़ा, और इसके बाद मैंने ले लिया है ये रूह की बोतल, और अब इसके बाद यहाँ पे मैंने कुछ बर्फ़ को तोड़ के ले लिया है। आप चाहें तो आइस क्यूब भी ले सकते हैं। और ये मैंने लिया है आधा गिलास दूध, और अब इसके बाद में आपको लेना है, ये देखिए एक कटोरी भर करके आपको लेना है दही, और ये मैंने लिया है चीनी। तो चलिए, दही आपको खट्टा नहीं लेना है, खट्टा दही ना हो, बस आप यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपके घर में जो दूध का भगोना होगा तो उसकी जो मलाई है, उसकी मलाई आप कलछुली को अंदर डालिए उल्टा साइड करके, और इस तरीके से मलाई को निकालिए, और बर्फ़ के जो बड़ा टुकड़ा मैंने लिया है इसमें आप रख दीजिए मलाई को, ठीक है ना। अब हमें क्या करना है, इसको हमें ऐसे ही मलाई को रख करके छोड़ देना है। अब आपको लेना है मिक्सी का जार। अगर आपके पास मिक्सी नहीं है तो आप कोई भी जग वगैरह ले लीजिए, मथानी से बना लीजिए। तो मिक्सी के जार में हम डाल देंगे ये दही। एक कटोरी में दही डाल दिया है। मैं मात्र दो गिलास बना रही हूँ, आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। अब इसके बाद में हम इसमें डाल देंगे चीनी। तो यहाँ पे मैं मीठे के हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे चार चम्मच चीनी डाल दिया है, चार छोटा चम्मच। और अब इसके बाद में हम इसको चला लेंगे। दही को हम कितनी देर चलाएंगे, मात्र आधा मिनट के लिए, ठीक है ना। तो दही को हम अच्छे से चला लेंगे मिक्सी से। और अब इसके बाद में आपको क्या करना है, थोड़ा सा चलाना है, आधा मिनट तक चलाइएगा। ऐसा नहीं है तुरंत चला के तुरंत बंद कर देना, नहीं, आधा मिनट तक इसको चलाइएगा ताकि इसमें अच्छे से ये फिट जाए। अब आपको क्या करना है, इसमें डाल देना है ये आधा गिलास दूध। तो मैंने इसमें दूध डाल दिया आधा गिलास, और अब हम मिक्सी को फिर से चलाएंगे। हमेशा क्या होता है, लस्सी को जितना आप फेंटोगे उतनी ही लस्सी आपकी टेस्टी बनेगी। मैं आपसे हंड्रेड परसेंट बोल सकती हूँ कि आप एक बार ज़रूर ट्राई करना, बहुत अच्छा तरीका मैं आपको बता रही हूँ। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे मैंने फिर से मिक्सी को चला दिया है। अब इसके बाद में इसमें डाल देना है हमें बर्फ़ के टुकड़े, यानी कि आइस क्यूब। तो थोड़े से हम आइस क्यूब इसमें डाल देंगे और मिक्सी को हम चलाएंगे, ठीक है। तो आपको करीबन फिर से आधा मिनट के लिए इसको चलाना है। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, ये जो हमारी लस्सी है बन करके तैयार हो चुकी है। अब इसमें हम डाल देंगे रूह अफ़ज़ा। अगर आपको रूह अफ़ज़ा पसंद नहीं है तो आप इसको अवॉइड भी कर सकते हैं, लेकिन इससे टेस्ट अच्छा आता है। तो हम इसमें करीबन दो चम्मच रूह अफ़ज़ा डाल देंगे, कम ज़्यादा आप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। रूह अफ़ज़ा डाल करके इसको हम फिर से चलाएंगे। रूह अफ़ज़ा डाल करके लस्सी का जो टेस्ट होता है ना, वो दोगुना बढ़ जाता है। तो आप इसे चाहें तो डालें, अगर नहीं पसंद है तो आप इसको अवॉइड भी कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं जो हमारी लस्सी है बनकर बिल्कुल रेडी है, तैयार है। और दोस्तों आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, जब आप लस्सी को बना करके पियेंगे तो कमेंट करके बताना कि कैसी लस्सी बनी है। दोस्तों हंड्रेड परसेंट बहुत टेस्टी बनती है, एक बार ज़रूर मेरे तरीके से बना करके देखना।
तो यहाँ पे मैंने ग्लास में डाल दिया है लस्सी को। अब हमें करना क्या है, इसमें हम डाल देंगे आइस क्यूब। ये देखिए मैंने दो एक एक आइस क्यूब डाल दिया है दोनों ग्लास में। अब इसके बाद में बारी आती है मलाई की। तो यहाँ पे जो मैंने मलाई रखी थी ये बर्फ़ के टुकड़े पर, तो इस तरीके से आपको क्या करना है, मलाई हो चुकी है टाइट, ठीक है ना, मलाई बर्फ़ की वजह से जम चुकी है। तो आपको आपको क्या करना है, मलाई का इस तरीके से एक टुकड़ा लेना है और इस तरीके से आप लस्सी के ऊपर, ये देखिए, इस तरीके से आप इस मलाई को रख दीजिए। इसी तरीके से आप दोनों गिलास में इस मलाई को रख दीजिए, दूध की मलाई को। अब इसके ऊपर से हम थोड़ा थोड़ा सा रूह अफ़ज़ा से कोटिंग कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से अब आपकी जो लस्सी है बनकर बिल्कुल तैयार है। दोस्तों सच बोलती हूँ, आपके यहाँ कोई मेहमान भी यानी गेस्ट भी आएंगे ना, तो वो भी कहेंगे आपने किस तरीके से बनाया है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो ये लस्सी आपकी ठंडी ठंडी लस्सी बन करके तैयार हो चुकी है। तो गर्मियों के मौसम में इसे पीजिएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा, आपका पूरी बॉडी में ये एक तो फ़ायदा भी करेगा, ठीक है ना दोस्तों। इसे बनाइए, पीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए दोस्तों, शेयर कर दीजिए चैनल।